उत्तेप्रदेश सरकार द्वारा संचाली 308 और 102 इंबुलेंस दिन बेशक घायलों या जरूत मंदों को अस्पदाल पहुचा कर उनकी जान बचाई हो या उनकी जरूत को पूरा किया हो लेकिन फतेपुर जिले में सडक में तड़क रहे घायल को देखकर एशडियम ने अंबुलेंस ना पहुचने पर घायल को अपनी गाली में लाद कर अस्पटाल पहुचाया वह एशडियम की मानवता देखकर लोग दंग रहे गए वह जब एशडियम से बात की गई तो उनका कहना था कि एशडियम बात में हैं पहले इंसान है इसे सडक किनारे तड़कता देखा तो उसे अपनी गाली में लेजा कर हाउस्पिटल में भरती कराया और उसका इलाज चल रहा है साधी उन्होंने कहा कि सभी को ये नसीहत देना चोहंगा की सडक के किनारे अगर कोई गाल पढ़ा हो तो उसे किसी तरह हास्पिटल में भरती कराया वहीं जब कारचालक से बात की गई तो उसका कहना था कि हजएम साभ अपनी गाली में गाल को डाल कर हास्पिटल पहुशाए है और उसकी जान बचाई है तो उनसे यही प्रेणा मिली है कि अगर कोई गाल पढ़ा है तो उसे ततकाल आस्पिटाल में भरती कराया किसे एंबुलेंस का इंतजार ना करें आपको बता दे कि वितीराथ साइकल सवार को एक स्कार्पियों ने टक्कर मारते हुए मौके से फरार हो गई तबी वहाँ से HDM साहब निकल रहे थे जिनोंने अपनी गाली में उस गाल को डाल कर अस्पिटाल पहुँचाया अपने पर वहाँ सूचना मिली एक अग्यात वहाँ ने टक्कर बार दिया है एक आदमे को मैं मौके पर पहुचा अपनी गाली लेकर वहाँ पर लोगों ने बताया कि 10 मिनट ही हुआ है गाली टक्कर बार के गई है पकड़ में गाली नहीं आई मौके पर एंबुलेंस भी लोगों ने सूचना दिया था कि अबुलेंस आने वाली जो मुझे लगा वहाँ पर की जो रास्ते में गाड़ियों काफिला ऐसे इस्तिती में अबुलेंस का आना संभव नहीं था मैंने तुरंत उसको अपनी गाड़ी में बैठाया और CAC प्रभारी जो थे उनको फोन मिल आया है हम कहीं कि अर्जेंट केस है आप मैं स्वाइम अपनी गाड़ी से लेकर आ रहा हूं और उहां पर ले जाके मैंने जिला स्वताल में मुझती कराया और उनका डाक्टरों के द्वारा इलाई से नुशित्ती आ गया उनका नाम थार नोखा स्वानाफ स्वरगी सीव मं अजित्ती के लिए जो भी इस तरीके से हैं तो कहीं न कहीं अपना बहाई बंदु यह जो इस तरीके से बढ़ा हुआ है तो हमारा नयतिक दाई तो बनता है कि हर जहां मुखा मेले उसका अपलों कृट करें ले अगर को गायल पड़ा तो उसको किस तरीके से आप लोग आगे से आप लोग भी सी तरीके फालो करेंगे कोई भी घाल पड़ा हो तो एम्बूलेंस का इंदजार नहीं सबसे पहुंची अगर आपको हमारी खबर अच्छी लगी तो खबर को लाइक करें शेयर करें और चैनल को सबस्क्राइब जरूर करें साथी स्क्रीन पर दिखरें घंटी को दबाएं ताकि आप तक हमारी सबी खबरों के नोटिफिकेशन पहुंचते रहें